Assalamu alaikum dear students, मैं चांद्रिजवी, Assistant Professor of English. आज से मैं आपके लिए English के lectures का एक सिलसला शुरू कर रहा हूँ और सबसे पहला lecture हमारी FSE की Book 1 का Lesson 1 Button Button प्यारे बच्चो, Button Button एक बहुत मशूर American writer Richard Mason की लिखी हुई कहानी है ये बहुत ही suspenseful कहानी है, दो मिया बीवी के बारे में है ये कहानी जिनकी जिनकी जिन्दगी में एक पेशकश आती है, एक शक्स एक पेशकश लिखे आता है और वो पेशकश कैसे उनकी शक्सियत और उनकी जिन्दगी को तबदील करती है ये हम इस कहानी में देखेंगे तो आएए शुरू करते हैं, बटन, बटन दे पैकेज वस लाइंग, पैकेज अमेरिकन इंग्लिश में पार्सल को कहते हैं डाक के जरीए हम जब कोई सामान कहीं भेजते हैं तो वो पार्सल कहलाता है दे पैकेज वस लाइंग, पार्सल पड़ा हुआ था बाइदा फ्रेंट डोर, फ्रेंट डोर घर का मरकजी दर्वाजा, घर का सदर दर्वाजा दे पैकेज वस लाइंग बाइदा फ्रेंट डोर, पार्सल घर के मरकजी दर्वाजे के करीब पड़ा हुआ था A cube shaped carton Cube ये एक geometrical shape होती है जिसे उर्दू में हम कहते हैं मुकब Cube shaped मुकब शकल का Carton गत्य का डबा था Sealed जिसे बंद किया गया था With tape Tape की मदद से चीजों को जोडने के लिए जो हम tape इस्तेमाल करते हैं English में भी इसे tape कहा जाता है और उर्दू में भी tape एक मुकब शकल का गत्य का डबा जिसे tape की मदद से बंद किया गया था Their name and address उनका नाम और पता जिन लोगों के घर ये parcel आया है उन लोगों का नाम और पता इस parcel पर लिखा हुआ है Their name and address उन लोगों का नाम और पता printed by hand हाथ से तहरीर किया गया था और उनका नाम क्या था Mr. and Mrs. Arthur Lewis तो English में Mr. पहले और Mrs. बाद में लेकिन उर्दू में ये तरतीब हम उलट कर देते हैं बेगम वजनाब आर्थर लिविस 217E ये उनके flat का नंबर है उनके apartment का 217E 37th street गली नंबर 37 न्यू यॉर्क New यॉर्क 10016 तो 2 दफ़ा New York आया है पहला New York ये शेः के लिए है जिस शेः में वो रहते हैं उस शेः का नाम है New York और दूसर निव जॉर्क है स्टेट के लिए रियासत के लिए तो उनकी रियासत भी नियु यॉर्क है और दुनिया के हर शहर का एक पोस्टल कोड होता है नियु यॉर्क का पोस्टल कोड है 10016 बेगमवा जनाब आर्थर लिविस 217E गली नमबर 37 नियु यॉर्क नियु यॉर्क 10016 नौर्मा पिक्डिट अप नौर्मा ये खातुने खाना है नौर्मा पिक्डिट अप नौर्मा ने इसे उठाया अन्लॉक दॉर लॉक ताला लगाना अन्लॉक ताला खोलना अन्लॉक दॉर दर्वाजे को खोला और अपार्टमेंट में फ्लैट में चली गई अन्धेरा बस चाने ही लगा था अन्धेरा बस चाया ही चाहता था अफ्टर शी हैड पुट दा लैम चॉपस इन दा ब्रोयलर लैम चॉपस बकरे की चामपें और ब्रोयलर ये एक हीटर होता है जो दीवार में फिक्स होता है आफ्टर शी हैड पुट दा लैम चॉपस बकरे की चामपों को इन दा ब्रोयलर हीटर में रखने के बाद शी सेट डाउन वो बैठ गई टू ओपन दा पैकेज वो इस पारसल को खोलने के लिए बैठ गई बक्रे की चांपों को हीटर में रखने के बाद वो पार्सल को खोलने के लिए बैठ गई तो जब खोला तो क्या देखा इंसाइड दा कार्टन गत्य के डब्बे के अंदर वाज आ पुश बटन यूनिट पुश बटन वाला आला था पुश बटन जिस तरह हमारे घरों की कॉल बेल होती है या मोटर साइकल का हौन होता है जब हम कॉल बेल या हौन को दबाते हैं तो बेल बचती है, हौन बचता है और जो ही हम अपने उंगली या अपना थम वापिस उठाते हैं तो बटन भी अपनी हालत में आ जाता है। इसे उर्दू में भी हम पुश बटन ही कहेंगे। और यूनिट का मतलब आला जिसको हम डिवाइस भी कहते हैं। Inside the carton, गत्य के डब्बे के अंदर, was a push-button unit, push-button वाला आला था, fastened, जो जुड़ा हुआ था, to a small wooden box, जो लिकड़ी की एक छोटी डिविया से जुड़ा हुआ था। A glass dome, dome गुंबद, glass dome, शीशे के एक गुंबद ने, covered the button, button को धांप रखा था। तो लिकड़ी की डिविया, के उपर एक push-button वाला आला था, लेकिन ये आले, आला बंद था एक गुंबद में, ये भटन एक गुंबद में बंद था। Norma tried to lift it off, Norma ने इस गुंबद को उतारने की कोशिश की, but it was locked in place, लेकिन इस गुंबद को ताला लगा हुआ था, लेकिन ये गुंबद मुकफल था, मुकफल का मतलब ताला लगा हुआ था। तो Norma ने गुंबद को उतारने की कोशिश की लेकिने से ताला लगा हुआ था। She turned the unit over, उसने इस आले को पलटा and saw, और देखा, a folded piece of paper, folded तह शुदा, folded piece of paper, कागस का एक तह शुदा टुकडा, scotch taped, scotch tape की मदद से, scotch tape वो शफाफ टेप, जिसकी मदद से हम currency notes को जोडते हैं, to the bottom of the box, bottom पैंदा, नौर्मा ने इस आले को पलटा, तो दिखा, कि कागस का एक तह शुदा टुकडा, scotch tape की मदद से, इस डिबिया के पैंदे से चिपकाया गया था, she pulled it off, उसने खींच कर इस टुकडे को उतारा, और जब इस टुकडे को खोल कर पढ़ा, तो इस पर लिखा हुआ था, Mr. Steward will call on you, call on किसी शक्स से मिलना, Steward सहब आप से मिलेंगे, at 8 p.m. Mr. Steward, आठ बजे आप से मिलने आएंगे, Norma put the button unit, Norma ने button वाला अला रख दिया, beside her, अपने साथ on the couch, Norma ने button वाला अपने साथ सोफे पर रख दिया, couch, sofa, she re-read, read की दूसरी फाम होती है, read, पढ़ना, और re-read, दुबारा पढ़ा, the typed note, typed, type शुदा, तहरीर शुदा, और note का मतलब message पैगाम, Norma ने इस तहरीर शुदा पैगाम को दुबारा पढ़ा, smiling, मुस्कुराते हुए, तो Norma ने मुस्कुराते हुए, इस तहरीर शुदा पैगाम को एक बार फिर पढ़ा, और मुस्कुराई इसलिए, कि वो समझ चुकी है, कि किसी company ने एक अजीब सी, अजीब और गरीब सी machine बनाई, और इस machine को बेचने का एक निया तरीका निकाला, कि ये आला बेच दिया, लेकिन चाबी नहीं दी, और अब steward नामी कोई salesman, शाम को आठ पजे आएगा, और मुझे बेवकूफ समझ कर, ये अपनी घटिया मशीन मुझे बेचने की कोशिश करेगा, तो वो इस बात पर मुस्कुराई, अ फ्यू मेंट्स लेटर, चंद लमहों के बाद, शी वेंट बैक इंटू दा किचन, वो बावर्ची खाने में वापस गई, तो मेक दा सैलेड, सैलेड सलाद, चंद लमहे बाद, वो सलाद बनाने के लिए, बावर्ची खाने में वापस गई, दोर बिल रहेंग, दरवाजे की घंटी बजी, एट अट अकलॉक, आठ बजे, दरवाजे की घंटी बजी, I'll get it, मैं देखती हूँ, नॉर्बा कॉल फ्राम दा किचन, नॉर्बा ने बावर्ची खाने से पुकार कर कहा, आर्थर, आर्थर उसका शोहर, आर्थर वाज इन दा लिविंग रूम, आर्थर नशिस्त गाह में, रिडिंग पढ़ रहा था, लिविंग रूम, जिसको हम लाउंज कहते हैं, सिटिंग रूम, निशिस्त गाह, आर्थर निशिस्त गाह में बैठा पढ़ रहा था, तो जब नॉर्बा ने दरवाजा खोला, तो उसने देखा, कि, देर वाज असमाल मैन, रहदारी में एक पस्ताकद का आदमी खड़ा था, रिमूवड इस हैट, रिमूव उतारना, रिमूवड इस हैट, उसने अपना हैट उतारा, ये एहतराम करने के लिए, जू ही नॉर्मा ओपन देडूर, जू ही नॉर्मा ने दरवाजा खोला, तो उसने एहतरामन, उसने ताजीमन अपना हैट उतारा, मिस्स लिविस, क्या आप मिस्स लिविस हैं, ही इनकौाइड, इनकौाइर पूछना, पलाइटली शाइस्तगी से, मिस्स लिविस, उसने शाइस्तगी से पूछा, नॉर्मा ने कहा येस, हाँ तो steward ने कहा I'm Mr. Steward मैं Mr. Steward हूँ Oh yes Oh हाँ Norma repressed a smile Norma ने अपनी मुस्कुराहट को रोका अपनी मुस्कुराहट को दबाया मुस्कुराना चाह रही थी लेकिन उसने अपनी मुस्कुराहट को रोका She was sure now अब उसे यकीन हो गया था It was a sales pitch Sales किसी चीज़ को बेचना खरीद और फरोक्त करना और pitch अपनी चीज़ बेचने के लिए दुकानदार जो तक्रीर करता है बात करता है गहक को कायल करने के लिए उसे sales pitch कहा जाता है She was sure now अब नार्मा को यकीन हो गया था It was a sales pitch कि ये किसी चीज़ को बेचने की गुफटगू है अब उसे यकीन हो गया था कि ये किसी चीज़ की खरीद और फरोक्त की बातचीद है तो प्यारे बच्चों आज के लिए इतना ही कल इन्शाला हम अपने इस लेक्चर के सिल्सले को दुबारा शुरू करेंगे कल तक के लिए खुदा हाफिज अपना ख्याल रखिए कर दो दुदार शुरू कर दो दुदा है